Welcome to static GK. आज world geography से रिलेटेड जितने भी important question बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं, ठीक है। तो कितने महासागर हैं? सी ऑप्शन, यानी कि पाँच महासागर हैं पूरे पृथ्वी पर, ठीक है। नेक्स्ट है कि पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? कितने हैं? सात महाद्वीप हैं। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? कौन सा है? एशिया। डी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है कि विश्व का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा है? ठीक है, कौन सा विश्वविद्यालय सबसे प्रथम है विश्व में? यह है हमारा सी ऑप्शन, तक्षशिला विश्वविद्यालय। सी ऑप्शन का करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में कृत्रिम उपग्रह प्रक्षेपण करने वाला विश्व का प्रथम देश कौन है? कौन है? रूस है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष में पहुँचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? कौन है? A option major Yuri Gagarin, ठीक है। बहुत important question है, हर एग्जाम में रिपीट होता है लगभग लगभग अगर world geography से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं तो, ठीक है। नेक्स्ट है कि चंद्रमा पर मानव भेजने वाला विश्व का प्रथम देश कौन है? कौन है? ये हमारा डी ऑप्शन होगा, संयुक्त राज्य America. D option is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर उतरने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? कौन है? बी ऑप्शन नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है। बी ऑप्शन is correct option होगा, ठीक है। लेकिन अगर बात की जाए कि ये तो विश्व की बात की गई है कि विश्व का कौन था, ये तो ली-, नील आर्मस्ट्रॉन्ग था। बट अगर यहाँ बात की जाए विश्व की नहीं, यहाँ अगर भारत की बात की जाती है तो भारत का कौन था? राकेश शर्मा, ठीक है। नेक्स्ट है कि वायु, वायुयान से उड़ान भरने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन था? तो कौन था? बी ऑप्शन राइट बंधु, ठीक। नेक्स्ट है कि विश्व का प्रथम कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश कौन सा है? तो कौन सा है? बी ऑप्शन यानी कि चाइना। नेक्स्ट है कि विश्व का प्राचीनतम धर्म जो अस्तित्व में है वो कौन सा है? क्या है? सी ऑप्शन यानी कि सनातन धर्म। नेक्स्ट है विश्व का प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिराया गया कौन सा है? सी ऑप्शन हिरोशिमा। कब गिराया गया अगर आपको पता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। नेक्स्ट है विश्व का प्रथम पुस्तक मुद्रित करने वाला देश कौन सा है? तो कौन सा है? China. D option correct option होगा। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर, विश्व का प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? ये विश्व की बात की जा रही है, कौन थी? एस भंडारनायके, ये श्रीलंका की थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो कौन सा है? ए ऑप्शन यानी कि इंडोनेशिया, ठीक। नेक्स्ट है विश्व का सबसे अधिक आबादी वाला शहर कौन सा है? विश्व की बात की जा रही है तो बी ऑप्शन यानी कि टोक्यो। बी ऑप्शन का करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक। ये आबादी वाले शहर की बात की जा रही है, देश की बात नहीं की जा रही है। अगर देश की बात की जाएगी तो कौन सा होगा? हमारा चाइना होगा, ठीक। नेक्स्ट है विश्व का सबसे छोटी महाद्वीप कौन सी है? सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ये हमारा है Australia. C option correct option होगा, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया को एक और नाम से जानते हैं जो कि है ओसियाना, ठीक है। नेक्स्ट है विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? B option Russia. Russia जो है विश्व का सबसे बड़ा देश है।
विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? ए ऑप्शन सुंदरवन डेल्टा, ठीक है, A option is the correct option. बीसवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? सबसे बड़ा बांध कौन सा है विश्व का? ये हमारा भव्य बांध है। सी ऑप्शन का करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक। नेक्स्ट है, विश्व का सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश कौन सा है? कौन सा है? ए ऑप्शन भारत, ठीक है, भारत में वोटर सबसे ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? कौन सा है? सी ऑप्शन महाभारत, ठीक है। महाभारत की लड़ाई कहाँ पर हुई थी और कितने दिन तक चली थी, अगर आपको पता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? कौन सा है? A option Greenland, A option is the correct option. Next है, विश्व में सबसे बड़ा द्वीप समुद्र कौन सा है? तो कौन सा है? बी ऑप्शन यानी कि भूमध्य सागर सबसे बड़ा द्वीप समुद्र है। नेक्स्ट है, विश्व की उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? तो क्या होगा? ए ऑप्शन माउंट एवरेस्ट, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? बी ऑप्शन प्रशांत महासागर, ठीक है। विश्व में सबसे अधिक वितरण करने वाला अंग्रेजी अखबार कौन सा है? ठीक है, कौन सा है सबसे ज़्यादा, कौन सा अखबार सबसे ज़्यादा वितरित होता है विश्व में? C option the Times of India, C option is the correct option. अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर है? कहाँ पर है? सी ऑप्शन यानी कि गोरखपुर में है। गोरखपुर कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश कौन सा है? कौन सा है? बी ऑप्शन यानी कि चाइना, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे लंबा नदी कौन सा है? कौन सा है? नील नदी। ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? कौन सी है? सी ऑप्शन यानी कि नॉर्वे सुरंग, ठीक है। नॉर्वे सुरंग विश्व की सबसे लंबी सुरंग है। विश्व का सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? चीन की महान दीवार। बी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। और ये जो चीन की महान दीवार है ये सात अजूबों में से एक है। नेक्स्ट है, विश्व का उच्चतम झरना कौन सा है? ठीक है, विश्व का उच्चतम झरना कौन सा है? ए ऑप्शन वेनेजुला, ठीक है, A option is the correct option. Next है, विश्व में सबसे बड़ा रेडियो दूरबीन कहाँ पर है? कहाँ पर है? ए ऑप्शन न्यू मैक्सिको, ठीक, न्यू मैक्सिको में रेडियो दूरबीन सबसे बड़ा है। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? कौन सा है? बी ऑप्शन यानी कि शुतुरमुर्ग, ठीक है। विश्व की सबसे छोटी पक्षी कौन सी है? कौन सी है? ये हमारी सी ऑप्शन यानी कि गुनगुना पक्षी, ठीक। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की महानिदेशक कौन है? ठीक है, कौन है? ये हमारी Margaret Chan, B option का करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड रेड क्रॉस डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? किस दिन मनाया जाता है? सी ऑप्शन यानी 8 मई को मनाया जाता है।
उस विश्व जनसंख्या का नाम, संस्था का नाम बताइए जो 1920 में स्थापित हुई और 1946 में भंग कर दी गई। कौन सी थी ये? B option League of Nation. ठीक, नेक्स्ट है कि प्रजातीय पक्षपात का निरीक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिन कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? ये 21 मार्च को मनाया जाता है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, विश्व खाद्य दिवस किस दिन मनाया जाता है? 16 अक्टूबर। डी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। यूनेस्को ने किस मंदिर को विश्व विरासत स्थल के रूप में घोषित किया? कौन सा था ये? B option Mahabodhi. B option is correct option. विश्व जल दिवस, जल दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? सॉरी, सी नहीं होगा इसमें, डी ऑप्शन होगा इसका। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। डी ऑप्शन is correct option. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? सभी को पता है, ये 8 मार्च को मनाया जाता है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, विश्व के किस महाद्वीप में जल विद्युत शक्ति की संभावना सर्वाधिक है? कहाँ है ये? अफ्रीका में। ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। विश्व में लिग्नाइट कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कौन सा है? डी ऑप्शन यानी जर्मनी। ठीक है, नेक्स्ट है, विश्व में कोयला का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? कौन सा हमारा? डी ऑप्शन यानी कि चाइना। ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। 48 है, विश्व में उत्पादित कुल कोयला का कितना प्रतिशत हिस्सा बिट्यूमिनस कोयला का होता है? कितना होता है? सी ऑप्शन 80% होता है। ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? कौन सा है? B option Zaire. B option इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। विश्व में निकेल का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है? ठीक है, निकेल कौन सा है? ये हमारा बी ऑप्शन यानी कि कनाडा। ठीक है, ये रही मेरी आज की 50 क्वेश्चन जो कि ज्योग्राफी, world geography से रिलेटेड है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठीक है, thank you so much for watching this video.